हेलो गाइस, मैं Savita Lodhi, Lalta Prasad Saraswati Balika Vidya Mandir inter college से आज आपको कंप्यूटर में सी लैंग्वेज प्रैक्टिकल्स के बारे में बताऊंगी। तो आज हम प्रैक्टिकल नंबर नाइन शुरू करेंगे और जानेंगे कि एक प्रैक्टिकल हम कैसे लिख सकते हैं। तो देखिए, ये एक सी लैंग्वेज प्रैक्टिकल है, इसलिए पहले आपको मैं एक क्वेश्चन बता देती हूँ जिसके अनुसार हम वो प्रैक्टिकल लिखेंगे। देखिए, क्वेश्चन है write a C language program to print first ten natural numbers, यानी मैथ्स में जो भी natural numbers होते हैं दस शुरुआत वाले, उनको प्रिंट करने के लिए हमें लिखना है एक प्रोग्राम। तो चलिए प्रोग्राम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, आप लोग ये हेडर फाइल्स पहले भी यूज़ कर चुके हैं, इसलिए मैं ज़्यादा इन्हें एक्सप्लेन नहीं करूँगी, लेकिन फिर भी एक बार हम देख लेते हैं। Hash include studio dot H और सेकंड है hash include conio dot H. ये दोनों हेडर फाइल सी लैंग्वेज में यूज़ की जाती हैं। उसके बाद हम लोग यूज़ करते हैं वॉइड मेन, जिसका काम है आपके प्रोग्राम के अंदर लिखे हुए कोई भी कमांड्स को ऑपरेट करना, वॉइड मेन का काम है। उसके बाद हम करली ब्रेसेस लगाते हैं ताकि वॉइड मेन के अंदर लिखे हुए कोई भी स्टेटमेंट को हम ऑपरेट कर सकें। ये करने के बाद इंट आई हम यहाँ पर एक वैल्यू ले रहे हैं। देखिए, इंट और आई दोनों का क्या मतलब है ये मैं आपको समझा दूं। इंट यानी इंटीजर। अगर आपकी कोई भी वैल्यू वन टू थ्री या नंबर्स फॉर्म में होगी तो उसे इंटीजर कहा जाएगा। जैसे one two twenty four twenty eight one hundred two और
आई की वैल्यू को इसलिए लिया गया है ताकि हम natural numbers को प्रिंट करा सकें। इसे एक वेरिएबल माना गया है, ठीक है। अगर हम वेरिएबल को लेंगे तभी हम कोई भी वैल्यूज़ को प्रिंट करा पाते हैं सी लैंग्वेज में। नेक्स्ट में देखिए, यहाँ पर कमांड्स दी हुई हैं आगे। यहाँ पर पहली है आपकी statement print F. Print F के अंदर हमने लिखा है the first ten natural numbers are, हमारे दस पहले natural numbers हैं। और उसके बाद हमने लगाया है लूप फॉर लूप। लूप का यूज़ हम करते हैं एक ही वैल्यू को बार बार प्रिंट कराने के लिए, जिससे हमें स्टेटमेंट को बार बार लिखना भी ना पड़े और वैल्यूज़ बार बार प्रिंट हो जाएं। तो फॉर लूप हम कहाँ से शुरू करेंगे? शुरू करेंगे वन से और एंड करेंगे टेन पर। इसीलिए हमने फॉर लूप के अंदर आई वेरिएबल लिया है और उसकी वैल्यू वन से शुरू करके टेन पर ख़त्म की है और आई को इंक्रीमेंट किया है आई प्लस प्लस करने के बाद, ताकि हमारे फॉर लूप की वैल्यू जो पहली है वेरिएबल की वैल्यू वहाँ से लेकर के दस वेरिएबल तक हमारे प्रिंट हो जाएं।
इसके बाद हमने फिर से करली ब्रेसेस लगाए और उसके अंदर एक स्टेटमेंट दी है प्रिंट एफ परसेंट डी और कॉमा लगाने के बाद आई, यानी प्रिंट एफ से आपका परसेंट डी की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी और परसेंट डी की वैल्यू डिपेंड करती है आई पर, तो आई की वैल्यू जो होगी वही वैल्यू आपकी यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। जैसे अगर आई की वैल्यू पहली वन है तो प्रिंट एफ में वन प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद इस ब्रैकेट को बंद करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा है print F slash N, slash N का मतलब है अगर आपको आपका आउटपुट एक ही लाइन में नहीं चाहिए, अगर आपको वैल्यूज़ अलग-अलग लाइनों में चाहिए तो आप स्लैश एन का यूज़ करेंगे, जिसका मतलब है न्यू लाइन। तो स्लैश एन लगाने पर आपकी वैल्यू एक लाइन नीचे प्रिंट होती है। उसके अलावा गेट सी एच का यूज़ यहाँ हुआ है। देखिए हमने वॉइड मेन का यूज़ किया और साथ में कोनियो, तो कोनियो के साथ हमेशा गेट सी एच लगाया जाता है ताकि आपकी आउटपुट जो भी आए वो ब्लिंक ना करे, उसकी स्क्रीन बार-बार चली ना जाए, इसलिए यहाँ पर हम गेट सी एच लगाते हैं। ठीक है, ये एक फंक्शन है जिसका यूज़ हम लोग अपनी स्क्रीन को देखने के लिए करते हैं, जिससे स्क्रीन आपकी बार-बार चली नहीं जाती। साथ ही साथ ये सब होने के बाद हमारा करली ब्रेसेस भी बंद करते हैं। ध्यान रखिए जितनी बार करली ब्रेसेस ओपन करेंगे उतनी बार ही बंद करेंगे। उसके बाद देखिए आपका आउटपुट कुछ इस तरह आएगा। वन से लेकर के टेन तक की natural numbers प्रिंट हो गए हैं और हर नंबर एक नई लाइन में दिखाई दे रहा है स्लैश एन की वजह से। ठीक है, ये प्रोग्राम आप अच्छे से याद कर लीजिए। And thanks for watching us. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और कोई भी क्वेरीज हैं तो यहाँ वीडियो में आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। Thank you.